पूरी सी संजीदगी और ये जो नजम सुना रहे हैं उमर फारूक साथ बहुत अच्छी नजम है जब आप बोलते हैं तो वही बोलते हैं जो आप जानते हैं लेकिन जब आप सुनते हैं तो बहुत कुछ वो सुनते हैं जो आप नहीं जानते हैं लेयाज आज इस माइक पर ज सब रास्ते तमाम हुए, हम एहले दर्दे महबत कहां कहां भटकें, सफर की गर्द भी अब ठक के सारी बैठ गई, जमी पे आबला पाई का ये करम भी रहा, फरेबे जादे हस्ती की आजजी की किसम, महबतों में भी ऐसे मकाम आते हैं, कि दस्तरस में वही हो जो दिल की खाहि बढ़ी फिकर अंगेज और मानी खेज नजमें, उमर फारूक साब ने सुनाई, और मैं शुक्र गुजारूं उनका, कि वो तारिख वेजी साब की दावत पर यहां तर्शीफ लाए, दोस्तों, आईए हमारी बहुत सी बहनें और बेटियां भी यहां हैं, और हमारे साथ भ माहिनगी और तर्जमानी करने के लिए कराची से तर्शीफ लाई हैं, मौतरमा अंबरीन हसीब, ऐसी बावाकार शायरा कि उनकी शायरी में फिकरो दानिस्ट के जुगनू चमकते हैं, एक बहुत मानूस चेरा पाकिस्तान टेलिवेजन से मतालिक, उसके अलावा उनकी अद पूल का बोसा लेने के लिए जमीन पर उतराई है, ऐसे नाजू के इसा साथ की चायरा घजल भी बहुत अच्छी, नजम भी बहुत अच्छी, यकिनन वो आज हमारे सदर मुशारा आली जनाब जावेद अख्तर साहब की होसला अवजाईयां और दौाएं हासिल करेंगी, गोजारिश कर रहा हूं, अम्बरीन असीब साहबा से, कराची से तक्षीफ लाइएं। के खवातीन हमारे साथ ही हैं। सबसे पहले दो शेर बत और तारुफ कह लीजे। जो भी रखो सोच लेना, तालुक जो भी रखो सोच लेना, के हम रिश्टा निभाना जानते हैं, तीन शेर और और ओरत के हवाले से, के मैं सरफराज हूँ तारीख के किरदारों में, मैं सरफराज हूँ तारीख के किरदारों में, मैं महबत की अलामत, मैं वफा की तस्वीर, मैं महबत की अलामत मैं वफा की तस्वीर मैं ही चुनवाई गई कसर की दीवारों में मैं महबत की अलामत मैं वफा की तस्वीर मैं ही चुनवाई गई कसर की दीवारों में कदर यूस्फ की जमाने को बताई मैंने, तुम तो बेच आए उसे मिसर के बाजारों में, तुम तो बेच आए उसे मिसर के बाजारों में, तुम तो बेच आए उसे मिसर के बाजारों में, तुम तो बेच आए उसे मिसर के बाजारों में, आदाफ शब्थी बेखाब एक आर्जू देर तक शब्थी बेखाब एक आर्जू देर तक शहर दिल में फिरी कूबकू देर तक दफ़तन उड़ गई है निगाहे मेरी आज बैठे रहो रूबरू देर तक दफ़तन उड़ गई है निगाहे मेरी आज बैठे रहो रूबरू देर तक तुमने किस कैफियत में मुखाब किया कैफ देता रहा लफ्थ तू देर तक तुमने किस कैफियत में मुखाब किया कैफ देता रहा लफ्थ तू देर तक तुम्हारा जो सहारा हो गया है भमर भी अब कनारा हो गया है तुम्हारा जो सहारा हो गया है भमर भी अब कनारा हो गया है महबत में भला क्या और होता महबत में भला क्या और होता ये मेरा दिल तुम्हारा हो गया है महबत में भला क्या और होता ये मेरा दिल तुम्हारा हो गया है जिनहें रहता था जामे दिल फरोशी जिनहें रहता था जामे दिल फरोशी उन्हें अब के खसारा हो गया है जिनहें रहता था जामे दिल फरोशी उन्हें अब के खसारा हो गया है हमें कब रासा सकती थी दुनिया हमें कब रासा सकती थी दुनिया गनीमत है गुजारा हो गया है वो मसीहाना बना हमने भी खाहिश नहीं की वो मसीहाना बना हमने भी खाहिश नहीं की अपनी शर्तों पे जिये उससे गुजारिश नहीं की वो मसीहाना बना हमने भी खाहिश नहीं की अपनी शर्तों पे जिये उससे गुजारिश नहीं की जाने क्यों बुजने लगे अवले शब सारे चराख आंधियों ने भी अगरचे कोई साजश नहीं की जाने क्यों बुजने लगे अवले शब सारे चराख आंधियों ने भी अगरचे कोई साजश नहीं की और ये शेर खवातीन बहतर समझ सकेंगी के अबके हमने भी दिया तरके तालुक का जवाब अबके हमने भी दिया अतर के तालुक का जवाब होट खामोश रहे आँखने बारिश नहीं की उसने जाहिर ना किया अपना पशेमा होना उसने जाहिर ना किया अपना पशेमा होना हम भी अनजान रहे हमने भी पुर्सिश नहीं की उसने जाहिर ना किया अपना पशेमा होना हम भी अनजान रहे हमने भी पुर्सिश नहीं की हम तो सुनते थे के मिल जाते हैं बिछडे हुए लोग हम तो सुनते थे के मिल जाते हैं बिछड़े हुए लोग तू जो बिछड़ा है तो क्या वक्त ने गर्दिश नहीं की हम तो सुनते थे के मिल जाते हैं बिछड़े हुए लोग तू जो बिछड़ा है तो क्या वक्त ने गर्दिश नहीं की नक्ष फर्यादी है किसकी शोखी ये तहरीर का अगर ये थोड़ी जरा बच्चे की खाहोशी हो सके तो हमें गजल और पेश करते हैं जिन्दगी भर एक ही कारे हुनर करते रहे जिन्दगी भर एक ही कारे हुनर करते रहे एक घरोंदार रेत का था जिसको घर करते रहे जिन्दगी भर एक ही कारे हुनर करते रहे एक घरोंदार रेत का था जिसको घर करते रहे हमको भी मालूम था अंजाम क्या होगा मगर हमको भी मालूम था अंजाम क्या होगा मगर शेहर कुफा की तरह